और अब खबर है यूपी के लखनों से जहां संद श्री आशाराम बापूजी के साधकों ने हर साल की तरह इस साल भी 25 दिसंबर को धुंधाम से तुलसी पूजन दिवस मनाया और भव शुभायात्रा भी निकाली इस शुभायात्रामें लखनों के कई वरिष्ट समाज से भी शामिल है तुलसी पूजन दिवस पर निकली इस शुभायात्रामें शामिल साधकों ने कहा है आईसी तो क्या रेली निकली कि लोग कह रहे लखनों में आशा राम जी बापू के चेलों ने धमागा कर दिया आईए देखते हैं में देखते हैं कर दो देखते हैं झाल झाल तुलसी घर घर से हटी है इसलिए क्रिस्मस इतना आगे बढ़ने लगा क्रिस्मस ट्री जबकि उसे आज तक कोई फायदा नहीं है हम लोग के घर के बच्चे भी स्कूल में कमपल्सरी कर दिया गया है कि सेंटर क्लास बनके आएंगे जबकि तुलसी से हमारे कितने फायदा है इसलिए सबसे अनुरोध है कि घर घर में 25 तारिक को हम लोग को तुलसी दिवस मनाना ही मनाना है सादक लोग को देख देख के पूरा परिवार करेगा तो पूरा समाज करेगा मोहला करेगा करेगा जबकि पूरा परिवस मनाना है पापुजी के आश्रवास नहीं ये दिन हमने मनाया है और बड़े ही शद्धा से हर साल इस दिन पर हम लोग आके तुलसी पूजा करके इनकी पूजा करते हैं और जबस को मनाते हैं क्रिष्णा बाव ऩाल जुद पर जुद्वे दोगे दोगां क्रिष्णा बजय पर यह अरिरर्ण गरे पर यह थे अरे कृष्णा यह थे Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare साधको की ये हरियोम बोली ऐसी वैसी ये बोली नहीं है ऐसी वैसी ये बोली नहीं है निंदकों की तड़क और गरज से दरने वाली ये तोली नहीं है लेके सत संग हरियोम सादक सत्य संदेश दिल में है धारे सुन लो जगवालो इन अपवाओं से दरने वाली ये तोली नहीं है दरने वाली ये तोली नहीं है हम तो सत गुरू के प्याँ तूल्सी पूजन दिवस पर निकली इस शोभाय आत्रा में शामिल सादकों ने कहा है कि तूल्सी पूजन भारतिये संस्किती का एक एहम हिस्स़ा है लगनो आशरम के साध़कों ने कहा कि आज का युवा पाश्चात्य संस्कृति से प्रभावित होकर अपना आज नश्ट कर रहा है अपना ओज नश्ट कर रहा है ऐसे में तुलसी पूजन जैसे कारेक्रमों से पर्यावरण और संस्कृती दिरक्षा के प्रयास की जा रहे हैं इस शुभायात्रा में शामिल महिला मंदल की बहनों ने तुलसी के पौधे के गुर बताते हैं तुलसी पूजन राने का दिव्य संदेश भी दिया तुलसी पूजन दिवस के उपलक्ष में यूपी के कई जनपदों में शुभायात्रा निकाली गई